कितनी खूबसूरत है मुझे तेरी जरूरत।
दोस्तों, सनी देओल बॉलीवुड के सुपरस्टार्स की लिस्ट में शुमार हैं। साल 2023 में उन्होंने Gadar 2 फिल्म से ढांसू कमबैक किया। आज हम आपको उन छह फिल्मों के बारे में बताएंगे जिन्होंने सनी देओल को बॉलीवुड का सुपरस्टार बनाया है। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखना और पसंद आता है तो लाइक शेयर ज़रूर करें। सनी देओल ने 80 में एक्टिंग की दुनिया में कदम रखा था। 90 के दशक में वह बॉलीवुड के सुपरस्टार बन चुके थे। उन्होंने अपनी दमदार एक्टिंग और अपने एक्शन अवतार से फिल्मी दुनिया में तहलका मचा दिया था। इस बीच उन्होंने घातक, दामिनी, बॉर्डर जैसी कई शानदार फिल्मों में काम किया था। सनी देओल ने साल 1983 में फिल्म बेताब से एक्टिंग की दुनिया में कदम रखा था। इसमें अमृता सिंह बतौर फीमेल लीड नजर आई थीं। पहली ही फिल्म में सनी देओल अपनी दमदार एक्टिंग के बदौलत लोगों के दिलों में बस गए थे। फिर उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। सनी देओल की फिल्म घातक साल 1996 में रिलीज हुई थी। ये एक फुल एक्शन drama फिल्म थी जिसमें काशीनाथ का किरदार निभाकर सनी देओल ने हंगामा मचा दिया था। अमरीश पुरी, डैनी डेंजोंगपा, मीनाक्षी शेषाद्री भी मूवी का हिस्सा थे। फिल्म का डायरेक्शन राजकुमार संतोषी ने किया था। साल 1993 में रिलीज हुई दामिनी में सनी देओल ने लॉयर गोविंद श्रीवास्तव की भूमिका निभाई थी। अमरीश पुरी और ऋषि कपूर भी इस फिल्म का हिस्सा थे। इस मूवी के लिए सनी देओल ने बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का नेशनल अवार्ड अपने नाम किया था। Best war drama movie Border की कहानी भारत पाकिस्तान के बीच 1971 वॉर पर आधारित थी। 1997 में रिलीज के बाद ये मूवी कल्ट क्लासिक बन गई। वैसे यह एक मल्टी स्टारर फिल्म थी, लेकिन इसमें सनी देओल ने एक बार अपनी एक्टिंग से फैंस के दिलों में खास जगह बनाई थी। बॉर्डर का डायरेक्शन जेपी दत्ता ने किया था। सनी देओल के करियर की बेस्ट फिल्मों में Gadar: Ek Prem Katha भी शुमार है। उन्होंने तारा सिंह बनकर ऐसा जलवा बिखेरा था कि सिनेमा घरों में ऑडियंस की आंखें खुली रह गई थी। ये मूवी साल 2001 में रिलीज हुई थी, जिसका डायरेक्शन अनिल शर्मा ने किया था। इसमें अमीषा पटेल भी नजर आई थी। फिल्म की सनी देओल की Gadar 2 साल 2023 में आई वो फिल्म है जिसने उनके डूबते करियर को बचाया था। इसमें एक बार फिर तारा और सकीना की जोड़ी छा गई थी। Gadar 2 में सनी देओल ने अपने एक्शन अवतार से सिनेमा घरों में तहलका मचा दिया था। इसमें अमीषा पटेल भी फिल्म में नजर आई थी। तो दोस्तों, ये था सनी देओल की पांच फिल्में जिसने सनी को सुपरस्टार बनाया। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। बहुत बहुत शुक्रिया।